एक समय की बात है, एक घना जंगल था। उस जंगल में एक बहुत ही चतुर और हंसमुख कुत्ता रहता था जिसका नाम हिम्मत था। हिम्मत अपने आप से।
आज का दिन कुछ नया करने का मन है। देखता हूं आज जंगल में क्या हो रहा है।
हिम्मत और रानी की मुलाकात।
हिम्मत, कैसे हो? काफी दिनों बाद मिल रहे हो।
मैं ठीक हूं रानी, तुम कैसी हो?
मैं भी ठीक हूँ। सुनो, आजकल जंगल में कुछ अजीब हो रहा है।
अरे क्या हुआ, बताओ तो सही।
शेरू कुछ ज्यादा ही मजाक कर रहा है और तुम जानते हो वह कैसा है। कभी कभी उसका मजाक हमारे लिए मुसीबत बन जाता है।
हाँ, शेरू का मजाक कभी कभी हद पार कर जाता है। चलो देखते हैं आज उसने क्या किया है।
शेरू, यह मेरा जंगल है। सब मेरी बात मानेंगे और मेरे मजाकों का मजा लेंगे।
शेरू, तुम्हारे मजाकों का सब पर क्या असर हो रहा है, यह जानते हो क्या तुम?
क्यों, क्या हुआ? मेरा मजाक तो सबको हंसाने के लिए होता है।
लेकिन कभी कभी यह मजाक मुसीबत बन जाता है। याद है पिछली बार जब तुमने गुल्लू के साथ मजाक किया था?
हाँ, वह तो बड़ा मजेदार था।
लेकिन गुल्लू को कई दिनों तक अपनी सूंड से पानी नहीं पीने मिला।
क्या बात है हिम्मत, शेरू से बहस कर रहे हो?
हाँ बंटी, उसे समझाना मुश्किल हो रहा है, लेकिन हमें कुछ करना होगा।
चलो एक योजना बनाते हैं। हमें गुल्लू और मक्खन की मदद लेनी होगी। हिम्मत, क्या योजना है? हम सब तैयार हैं।
हमें शेरू को मिलकर समझाना होगा। अगर वह नहीं मानेगा तो हमें उसे मजाक का असली मतलब समझाना होगा।
ठीक है, हम सब साथ हैं। चलो शेरू को मिलकर समझाते हैं।
शेरू, अब बहुत हो गया। हम सब मिलकर इस जंगल को बचाएंगे। तुम्हें अपनी गलतियों का एहसास होना चाहिए।
तुम सब मिलकर मेरा सामना करोगे?
हाँ, मिलकर हम तुम्हारी ताकत को मात दे सकते हैं।
हमें मिलकर रहना चाहिए, न कि एक दूसरे को डराना।
शेरू सोच में पड़ जाता है और उसकी आंखों में पश्चाताप झलकता है।